क्या आपके घुटने में बहुत तेज़ वाला दर्द है? कमर के दर्द से परेशान हैं? कंधे का दर्द आपको रहता है? अलग अलग जगह पर शरीर में दर्द की समस्या है, मांसपेशियां बहुत ज़्यादा दर्द करती हैं और चलने फिरने में बहुत तकलीफ़ होती है और सर्दियां शुरू होती ही तो ये तकलीफ़ और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आज जो नुस्खा हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, इसके इस्तेमाल से आप सूखे पड़े हुए घुटनों में फिर से ग्रीस बना सकते हैं, अपने शरीर को मजबूत कर सकते हैं और दौड़ते रह सकते हैं। आज की ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। कहा जाता है आयुर्वेद में एक बहुत पुरानी कहावत है, निर्गुंडति शरीरम रक्षति रोगेभ्य तक्षमात निर्गुंडी। अर्थात आज की जो ये औषधि का सबसे पहला इंग्रेडिएंट है ये है हमारे शरीर को रोगों से रक्षा करने वाला, इसीलिए इसे निर्गुंडी कहा जाता है। ये हमारे शरीर को अलग-अलग प्रकार से बेहद ही फायदे देती है और सबसे ज़्यादा फायदेमंद तो ये मांसपेशियों के दर्द और जोड़ों के दर्द के लिए होती है। इसका निर्गुंडी नाम संस्कृत का नाम है, हिंदी में इसे संभालू, संभालू और संदुआर कहा जाता है। और इसके और भी किस किस भाषा में नाम है उसके लिए लिस्ट आप वीडियो को पॉज करके स्क्रीन पर देख सकते हैं। भाव प्रकाश में नील पुष्पी को ही निर्गुंडी कहा जाता है। चरक संहिता में सिंधुवार की गणना विषघन रूप में और निर्गुंडी की गणना कृत्रिघन दशोमानी में की गई है। सुश्रुत जी ने सुरसादिगण में सुरसी अर्थात श्वेत निर्गुंडी और निर्गुंडी अर्थात नील पुष्पा की गणना की है, जिसे निर्गुंडी के बीजों को रेणुका भी कहा जाता है। यानी कि इसका एक नाम रेणुका भी है, इसे निर्गुंडी भी कहते हैं और इसे जो है सिंधुवार भी कहा जाता है। अब हम बात करते हैं इसके गुण की, कौन सा गुण इसके अंदर होता है। निर्गुंडी कफ और वात के लिए सबसे ज़्यादा फायदेमंद औषधि है। ये त्वचा के ऊपर अगर आप इसको लगाते हैं, यूँ भी अगर इसके पत्तों का लेप लगाया जाए तो ये सूजन को कम करने का काम करता है। ये शरीर से सारे बैक्टीरिया को, कीड़ों को नष्ट करने का काम करती है। इसीलिए अगर आपके पेट में कीड़ों की समस्या है तो उसके लिए भी बहुत अच्छी है। भूख को बढ़ाने वाली मानी गई है और साथ ही साथ लीवर के लिए बहुत अच्छी है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो लीवर के इन्फेक्शन में, आंखों की कमजोरी में, सूखी खांसी में और टाइफाइड के बुखार में आपको बेहद लाभ मिलते हैं। इसका फूल, फल और जड़ अर्थात पांचों अंग सब में ये गुण होता है कि आप इसका इस्तेमाल करें और आप इसके फ़ायदे लें। क्योंकि तासीर में काफ़ी गर्म होती है, इसीलिए बहुत ही सीमित मात्रा में इसका इस्तेमाल करना होता है। अगर आप इसके दानों को ले रही हैं तो मतलब आप सिर्फ और सिर्फ आठ से दस दाने, पाँच से छः दाने इतने ही लेने हैं आपने, इससे ज़्यादा नहीं लेने हैं। तो यहाँ पर लगभग मैंने छः से सात दाने ले लिए हैं। इनका इस्तेमाल आप करेंगे किस तरीके से मैं आपको बताऊँगी। एक बार में मैक्सिमम सात से आठ दाने लिए जा सकते हैं सर्दियों के समय में, और अगर गर्मी में इसका सेवन करते हैं तो मात्र तीन से चार दानों का ही सेवन करना होता है, इससे ज़्यादा नहीं करना होता। अगली जो चीज़ हमने यहाँ पर इस्तेमाल करनी है वो भी बहुत ही कमाल की है।
इसके बारे में हम बताएंगे कि ये जो है कफ को निकालने का काम करती है और इसको छोटी पीपली या पीपली भी बोला जाता है। ये औषधीय गुणों से भरपूर होती है। हाई कोलेस्ट्रॉल को कम करने, खून की सफाई करने, आंतों की सफाई करने, गैस, एसिडिटी, अपच की समस्या को दूर करने के लिए बहुत अच्छी होती है। साथ ही साथ जोड़ों के दर्द और शरीर से कफ को निकालने का काम करती है। तो ऐसा कहा जा सकता है कि पीपली में ये जो है कफ के विनाश के लिए होती है और साथ ही साथ वात के रोगों के लिए भी बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पर आपने पीपली का इस्तेमाल करना है। ये भी तासीर में गर्म है, इसीलिए आपने सिर्फ दो पीपली को तोड़ करके यहाँ पर डाल देना है। पीपली उन लोगों के लिए भी बेहद फ़ायदेमंद है जिन्हें तनाव की दिक्कत रहती है, नींद नहीं आती है, तो इसके लिए भी बहुत अच्छी है। सर दर्द और माइग्रेन वालों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगली जो चीज़ हमने यहाँ पर इस्तेमाल करनी है वो है तुलसी के बीज। सूखे हुए तुलसी के बीज आपने लेने हैं, बहुत आसानी से सभी के घर में अवेलेबल रहते हैं। ये तीनों जो चीज़ें मैंने यहाँ पर इस्तेमाल की हैं ये बहुत आसानी से आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पर मिल जाएंगी और आप चाहें तो इन्हें ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। अब हम बात करें तुलसी के जो बीज हैं इनके गुणों के बारे में, तो इनमें protein, fibre, vitamin A, vitamin K, carbohydrate, omega three fatty acid और बहुत सारे खनिज तत्व होते हैं। लेकिन इनकी तासीर ठंडी होती है। इसे बेसिल भी कहा जाता है। अगर बेसिल का इस्तेमाल आप करते हैं तो ये शरीर को ठंडक देने का काम करती हैं, क्योंकि यहाँ पर पीपली और निर्गुंडी दोनों की ही तासीर गर्म है, तो इसीलिए हमेशा इनके साथ में ऐसा जब भी कोई काढ़ा बनाएं जिनमें दो चीज़ों के तासीर गर्म हो, तो कोशिश करें उसमें एक ऐसी चीज़ ऐड करें जो कि तासीर में ठंडी हो, ताकि आपको पित्त की समस्या ना हो, पित्त ना बढ़े शरीर के अंदर। तो इस तरीके से मैंने सूखी तुलसी घर पर रखी हुई है, इसका पंचांग है मेरे पास, आप भी अपने घर पर ज़रूर रखिएगा। अब इन तीनों चीज़ों को आपने हल्के हाथ से रगड़ लेना है हल्का सा, ताकि जो भी इनकी प्रॉपर्टीज़ हैं उन्हें इन्हेंस करने में हमें बहुत आसानी हो। इन्हें हल्का सा रगड़ने के बाद हम एक पैन में डाल देंगे और उसके बाद इसमें आपने ऐड करना है दो कप पानी। और दो कप पानी की जो मात्रा है आप चाहें तो इसको तीन कप तक भी कर सकते हैं, क्योंकि इसको जितना ज़्यादा पकाएंगे आपको उतने ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। दूसरा तरीका ये भी है कि आप चाहें तो इसको रात भर के लिए ग्लास पानी में भिगो कर रखें, अगले दिन सुबह इसका काढ़ा बनाएं, ये भी आपको बहुत फ़ायदा करेगा। और यहाँ पर मैंने इसको गैस पर रख दिया है, तब तक पकाना है जब तक जो है दो कप पानी एक कप ना रह जाए। देखिए दो तरीके हैं इसे बनाने के। रात को भिगो कर रखेंगे तो तासीर थोड़ी सी नॉर्मल हो जाती है, तो जिन लोगों के शरीर में वात और कफ तो है लेकिन पित्त भी बढ़ा हुआ है तो वो भिगो कर इस्तेमाल करेंगे। और अगर आपका आपके शरीर में सिर्फ वात और कफ बढ़ा हुआ है तो आप डायरेक्ट इस तरीके से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर जब ये पक जाए और अच्छे से और इसमें एक कप पानी रह जाए तो आप इसे छान लीजिए। चलिए अब आपको बताते हैं कि इसे आपने इस्तेमाल कैसे करना है। सबसे पहले उन लोगों के लिए बता देते हैं किन किन को लोगों को इस्तेमाल करना है। अगर आपको साइटिका का प्रॉब्लम है, स्लिप डिस्क का प्रॉब्लम है, बहुत लंबे समय से कमर के दर्द से या मांसपेशियों के दर्द से परेशान है, घुटनों से कट कट की आवाज़ आती है, उठने बैठने में तकलीफ़ होती है, शरीर में सूजन बहुत ज़्यादा है, गठिया की समस्या है, कंधे में या कोहनी में कहीं भी दर्द की दिक्कत है, तो ये आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद है।
अगर आपको टाइफाइड की समस्या है, बहुत लंबे समय से सूखी खांसी या कफ वाली खांसी से परेशान है, शरीर में थकान बहुत रहती है, कमज़ोरी बहुत आती है, सिर दर्द, माइग्रेन की समस्या है, तनाव रहता है, अनिद्रा की दिक्कत है, तो इन सब के लिए और साथ में किडनी और लीवर के इन्फेक्शन के लिए भी, उसकी सूजन के लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद औषधि है। इस्तेमाल करने का तरीका दो है। पहला तरीका है कि अगर आपको वात का रोग है, जोड़ों के दर्द की दिक्कत है, तो आप जो है इसे सुबह खाली पेट लेंगे। सुबह सुबह उठ करके सबसे पहले अपने अपना पानी पीना है गुनगुना सा एक दो गिलास, उसके बाद फ्रेश होने के बाद आप इसको लेंगे और उसके आधे घंटे बाद तक आपने कुछ भी नहीं खाना है और इसे हल्का गुनगुना लेंगे, जितना आप सह सके उतना गुनगुना, और अच्छे से पैरों के बल बैठ करके नीचे आपने इसको पीना है। इसके पीने का तरीका है। दूसरा तरीका है, जिन लोगों को तनाव या अनिद्रा रहती है उन लोगों को इसका इस्तेमाल रात को करना है। खाना खाने के लगभग तीन घंटे के बाद और सोने से एक घंटा पहले हल्का गुनगुना गुनगुना इसका सेवन आपने करना है। अब किन किन को नहीं करना है? प्रेग्नेंट महिलाओं को नहीं करना है, छोटे बच्चों को नहीं करना है, डायबिटीज़ के जो रोगी हैं, अगर बहुत ज़्यादा शुगर बढ़ी हुई है या आप किसी तरह की मेडिसिन ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर की सलाह लें। और अगर नॉर्मल आपकी डायबिटीज़ है तो आपके लिए फ़ायदेमंद है, जोड़ों के दर्द में आपको काफ़ी आराम देगी, आप यूज़ कर सकते हैं। सभी के लिए बेहद फ़ायदेमंद औषधि है। बस आपने ध्यान रखना है कि आपको किस किस तरीके से इस्तेमाल करना है। जो लोग हड्डियों के दर्द की वजह के साथ साथ जैसे टाइफाइड की समस्या से परेशान है या शरीर में सुबह के समय में कफ ज़्यादा बढ़ा हुआ रहता है, तो ऐसे लोग भी इसे सुबह के समय में लेंगे, आपको बेहद लाभ मिलेगा। इसी के साथ आप चाहें तो निर्गुंडी का तेल बनाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने तिल का तेल लेना है, उसमें थोड़े से निर्गुंडी के दाने डालें और उसको अच्छे से पका लें और जहां घुटनों पे दर्द की दिक्कत है वहां पर उसकी अच्छे से मालिश करें। जब आप इस तेल से मालिश करेंगे तो उससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, सूजन कम होगी और जब ये काढ़ा पियेंगे तो अंदर से आपका कफ भी शांत होगा और वात के रोगों में भी आपको लाभ मिलेगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें सभी के साथ में, ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिले। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.